राजस्थान चुनाव में जैसे जैसे मतदान की तारीख नज़दीक आ रही है वैसे वैसे ही राजस्थान की राजनीति में दिन प्रतिदिन नए नए उतार चढ़ाव देखने को मिल रहे हैं। कांग्रेस से लेकर BJP तक में कांग्रेसी नेता हो या BJP के नेता, आपस में उनकी सबकी खींचतान बढ़ती चली जा रही है। शीर्ष स्तर के नेता हो या फिर पार्टी कार्यकर्ता के स्तर पर हो, सभी स्तरों पर नेताओं में आपसी मतभेद खुलकर सामने आ रहे हैं, जो दिखाई भी दे रहा है। कांग्रेस पार्टी में भी बगावत करने वाले नेताओं को कांग्रेस पार्टी ने बाहर कर दिया। करीब ऐसे पचास समर्थक थे जिनको पार्टी ने बाहर का रास्ता दिखाया। वहीं BJP में भी शीर्ष स्तर पर लड़ाई जारी है कि आखिरकार मुख्यमंत्री कौन बनेगा। अभी दो दिन पहले BJP ने राजस्थान में अपना संकल्प पत्र जारी किया। बताया जा रहा है कि उस संकल्प पत्र से वसुंधरा नाथ Vasundhara Raje पूरी तरह से नाखुश हैं। यहां तक कि उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है और उस वीडियो में यह दावा किया जा रहा है कि Vasundhara Raje BJP का संकल्प पत्र लेकर हाथ में फोटो खिंचाने तक को तैयार नहीं है। इस वीडियो में साफ साफ दिख भी रहा है कि Vasundhara Raje गजेंद्र सिंह शेखावत के बगल में खड़ी हैं। गजेंद्र सिंह शेखावत उनको संकल्प पत्र की तस्वीर देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन Vasundhara Raje ने उस तस्वीर के साथ फोटो नहीं खिंचाई, बल्कि जबकि उनके बगल में खड़े जेपी नड्डा, प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी के साथ अन्य दूसरे सभी नेता मंच पर मौजूद थे। सभी नेताओं ने तस्वीर को ऊपर उठाकर घोषणा पत्र में की गई योजनाओं का जिक्र है, जिसकी तस्वीर बनाई गई थी, उस तस्वीर को लेकर फोटो खिंचानी फोटो खिंचाई जा रही थी, लेकिन Vasundhara Raje ने हाथ तक अपना ऊपर नहीं उठाया। उसके बाद से सोशल मीडिया पर लगातार दावे किए गए कि BJP के इस घोषणा पत्र से Vasundhara Raje नाराज हैं और वह किसी भी कीमत पर BJP हाईकमान के साथ खड़ी नजर नहीं आ रही हैं। बस दुनिया बस अपने मतदाताओं को दिखाने के लिए वसुंधरा BJP के साथ मंच साझा कर रही हैं, लेकिन मुख्यमंत्री कौन बनेगा इस पर जब तक BJP हाईकमान की तरफ से निर्देशित नहीं किया गया, चेहरा नहीं बनाया गया, तो Vasundhara Raje इस बात से नाराज हैं और उनकी नाराजगी संकल्प पत्र के दिन खुलकर सामने भी आ गई। अपने हाथ में संकल्प पत्र का पोस्टर न लेना अब एक चर्चा का विषय बन गया है। तो Vasundhara Raje ने भी इस ओर इशारा कर दिया है कि वह भी BJP हाईकमान से बहुत ज़्यादा खुश नहीं है। तस्वीरें लगातार सोशल मीडिया में वायरल हो रही हैं। दावा भी किया जा रहा है कि Vasundhara Raje नाराज नहीं हैं, वह BJP के साथ काम कर रही हैं, लेकिन BJP आलाकमान पिछले तीन सालों से Vasundhara Raje को किनारे किए हुए था। अभी चुनाव नजदीक आते ही बहुत सारे मंच में BJP के सभी बड़े नेताओं के साथ Vasundhara Raje दिखने तो लगी हैं, लेकिन मन में अंदर कुछ और ही चल रहा है। Vasundhara Raje और उनके समर्थकों को पूरी तरीके से अंदेशा है कि अगर BJP राजस्थान में बहुमत में आती है तो BJP हाईकमांड मोदी और शाह कभी भी Vasundhara Raje को मुख्यमंत्री नहीं बनाएंगे। इसी वजह से पोस्टर बैनर से उनको गायब भी किया गया था, लेकिन जब विरोध बढ़ता देखा गया तो Vasundhara Raje को वापस मंच पर लाया गया। लेकिन अभी यह नाराजगी BJP को कितना भारी पड़ने वाली है, इसका अंदाजा अभी तक किसी को नहीं है। Vasundhara Raje समर्थक पूरी तरीके से आशंकित हैं कि अगर BJP बहुमत में आती है तो Vasundhara Raje को मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाएगा। उनके ज़्यादातर उम्मीदवारों का टिकट भी काट दिया गया। बहुत सारी सीटों पर उनके सिटिंग एमएलए को टिकट नहीं दिया गया है, जिसका विरोध भी BJP को झेलना पड़ रहा है। इन सभी कारणों से भी Vasundhara Raje BJP से अपनी नाराजगी दिखा चुकी हैं। BJP में करीब चार से पांच ऐसे चेहरे हैं जो मुख्यमंत्री को अपने आप का बड़ा दावेदार मानते हैं। Vasundhara Raje के मुकाबले सबसे पहले दिया कुमारी हैं, गजेंद्र सिंह शेखावत, राज्यवर्धन राठौड़, उसके अलावा मेघवाल के साथ ओम माथुर और ओम बिरला जैसे नेता भी हैं जो खुद को मुख्यमंत्री का उम्मीदवार मान रहे हैं। BJP सरप्राइज नेता को भी मुख्यमंत्री बना देती है, तो इसलिए सबको इस बात का भी अंदाजा है कि अगर राजस्थान में BJP बहुमत में आती है तो हो सकता है कि ओम बिरला या दिया, दिया कुमारी जैसे कोई नेता मुख्यमंत्री बन जाएं। यहां तक कि कुछ लोग तो सोशल मीडिया में यह भी दावा कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के जैसे योगी मॉडल राजस्थान में भी लागू किया जा सकता है और योगी के करीबी और चहेते नेता बालक नाथ को भी मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। इस तरीके के कयास लगातार सोशल मीडिया में राजस्थान की राजनीति को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। वहीं वहीं कांग्रेस की बात की जाए तो कांग्रेस में भी अलग अलग दावे किए जा रहे हैं। तो बताया अभी जा रहा है कि सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच खींचतान अभी भी जारी है। दोनों नेता भले ही जनता के सामने एकजुट हैं, लेकिन खुलकर सामने नहीं आ रहे हैं। दबी जबान एक दूसरे का विरोध भी हो रहा है। तो हाई तो कांग्रेस हाईकमान इस बात का भी दावा कर रहा है कि हम सब एकजुट होकर चुनाव लड़ रहे हैं। प्रियंका गांधी ने भी खुलकर कह दिया है कि मुख्यमंत्री कौन बनाएगा अभी इस पर बातचीत नहीं करनी है, पहले अपनी इस पार्टी की सरकार लानी है, उसके बाद मुख्यमंत्री कौन बनेगा कांग्रेस हाईकमान खुद तय कर लेगा। कोई भी नेता खुद को मुख्यमंत्री ना समझे और ना ही अभी से खुद को प्रचारित करे। जबकि अशोक गहलोत कई बार यह दावा कर चुके हैं कि मुख्यमंत्री वही रहेंगे, मुख्यमंत्री की कुर्सी उनको नहीं छोड़ रही है। वहीं सचिन पायलट से पूछा जाए कि सीएम कौन बनेगा तो सचिन पायलट खुलकर कह देते हैं कि सीएम हाईकमान तय करेगा। तो दोनों ही पार्टियों में सीएम फेस को लेकर खींचतान जारी है और खींचतान इतनी बढ़ चुकी है कि नेता मतदान के 10 दिन पहले तक अपनी जुबानी जंग बंद नहीं कर पा रहे, तो वह कहीं ना कहीं से सामने आ ही जाती है।